नमस्कार, Knowledge Point में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 15 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, Bihar Police, SSC, Railway जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, राजनीति विज्ञान, Current Affairs, भूगोल और विज्ञान से जुड़े होंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों के सही सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर 1, Bihar से प्राप्त Maurya अभिलेखों की लिपि कौन सी है? A Kharoshthi, B aramaic, C brahmi, D Devanagari. इसका सही जवाब है सी brahmi. सवाल नंबर 2, Bihar का वह कौन सा जिला है जो पश्चिम बंगाल और नेपाल दोनों को स्पर्श करता है? A Purnia, B Katihar, C Kishanganj, D Araria. इसका सही जवाब है सी Kishanganj. सवाल नंबर 3, किस साल में Bihar भारत का एक स्वतंत्र प्रदेश बना? ए अठारह सौ सत्तावन, बी 1905, सी 1907, डी 1912। इसका सही जवाब है डी 1912 में। सवाल नंबर 4, बौद्ध धर्म से संबंधित अर्ध गोलाकार अंत्येष्टि संबंधी टीले को क्या कहते हैं? ए स्तूप, बी तोरण, सी विहार, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ए स्तूप। सवाल नंबर 5, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? A Debendranath Thakur, B Rabindranath Tagore, C Raja Rammohan Roy, D Manavendra Nath Roy. इसका सही जवाब है बी रविंद्रनाथ टैगोर। सवाल नंबर 6, आदि मानव ने सबसे पहले क्या सीखा था? ए आग जलाना, बी पशुओं को पालतू बनाना, सी पहिया बनाना, डी अनाज उगाना। इसका सही जवाब है ए आग जलाना। सवाल नंबर 7, संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? ए प्रधानमंत्री में, बी राष्ट्रपति में, सी मंत्री परिषद में, डी संसद में। इसका सही जवाब है बी राष्ट्रपति में। सवाल नंबर 8, संसद का उच्च सदन किसे कहते हैं? ए लोकसभा, बी विधानसभा, सी राज्यसभा, डी विधान परिषद। इसका सही जवाब है सी राज्यसभा। सवाल नंबर 9, कोई वित्तीय बिल कहाँ प्रस्तावित हो सकता है? ए केवल राज्यसभा में, बी केवल लोकसभा में, सी एक साथ दोनों सदनों में, डी दोनों सदनों के संयुक्त सत्र में। इसका सही जवाब है बी केवल लोकसभा में। सवाल नंबर 10, विद्युत धारा को किस उपकरण से मापा जाता है? A voltameter, B ammeter, C voltmeter, D potentiometer. इसका सही जवाब है बी एमीटर। सवाल नंबर 11, किस बीमारी के टीका के रूप में बीसीजी का टीका दिया जाता है? A polio, B TB, C hepatitis A, D खसरा।
इसका सही जवाब है बी टीबी। सवाल नंबर 12, ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स की ताजा रिपोर्ट के अनुसार मुकेश अंबानी को पछाड़कर कौन एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं? A Shiv Nadar, B Lakshmi Mittal, C Kumar Birla, D Gautam Adani. इसका सही जवाब है डी गौतम अडानी। सवाल नंबर 13, मध्य प्रदेश सरकार ने होशंगाबाद का नाम बदलकर निम्न में से क्या करने की घोषणा की है? A Narmadapuram, B Rampur, C Krishnapuri, D Shankarpur. इसका सही जवाब है ए नर्मदापुरम। सवाल नंबर 14, मृदंग क्या होता है? ए दो मुंह वाला ढोल, बी एक प्रकार की बांसुरी, सी एक ताल वाद्य, डी एक मृग। इसका सही जवाब है ए दो मुंह वाला ढोल। सवाल नंबर 15, भारत में नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? ए 1942 में, बी 1947 में, सी 2015 में, डी 1951 में। इसका सही जवाब है सी 2015 में। पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज्यादा सवालों के सही जवाब दिए हैं उनके नाम है प्रभात कुमार, कार्तिक शाह गुप्ता, नरेंद्र कुमार, शुभम रॉय, जवेंद्र कुमार। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के सही जवाब दे सके हैं आप हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। सबसे ज़्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। साथ ही आपको हमारी यह सीरीज फायदेमंद लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ताकि ये अन्य अभ्यर्थियों के भी काम आ सके। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।